नहीं दिली उत्तर प्रदेश स्टेट रोड ट्रांस्पोर्ट कापोरेशन ने समविदा कंड़क्टर के पदूं पर आवेदन जारी किया है UPSRTC Recruitment 2018 में जारी किये गए पदूं की कुल संख्या 127 है उत्तर प्रदेश स्टेट रोड ट्रांस्पोर्ट कापोरेशन रिकूट्मेंट 2018 में इन पदूं पर आवेदन करने के लिए उम्मीद्वारों को किसी मान्यता प्राप्ट बोर्ड या संस्थान से बारही उत्तीर्म होना आवश्यक है समविधा कंड़क्टर के पदूं पर आवेदन करने के लिए उम्मीद्वारों की आयो सीमा अधिक्तम 45 वर्ष निर्धारित की गई है उत्तर प्रदेश रोड ट्रांस्पोर्ट कॉपरेशन में इन पदूल पर आवेदन करने के लिए उम्मीद्वार रूपी एसर टीसी द्वारा जारी विद्यप्ती को देखे एवं उसमें दिये गए निदेशों के आधार पर आवेदन करें कंडक्टर के पदूल पर आवेदन उनलाइन मान्य होंगे आवेदन पदूल पर आवेदन करने की अंतिन तिक्वी 14 जुलाई 2018 है पद का नाम समविदा कंड़क्टर, पदूंग की संख्याहिक 127, सामान्य वर्गह 100, SC और ST वर्गह 27, आवेधन प्रक्रिया समविदा कंड़क्टर के पदूंग पर आवेधन ओनलाइन मान्य होंगे. इन पदूंग पर आवेधन करने के लिए उम्मीदवार UPSRTC की ओफिशियल वेबसाइट को ओपेन करें एवं उसमें दिये गए निर्देशों को ध्यान पूर्वग देखें, इसके पश्चात आवेधन आवेधन प्रक्रिया पूर्म करें. कंड़क्टर के पदूंग पर आवेधन करने की प्रारम पिकी तिथी 30 जून 2018 हेवं आवेधन भरने की अंतिम तिथी 14 जूलाई 2018 है. आवेधन पूर्म हो जाने के बाद उम्मीदवार उसके प्रिंट आउट को अपने पास सुरक्षित रख लें. Other details Online Form Submission की तिथी 30 जून 2018 अंतिम दिन 14 जूलाई 2018 आयू 45 वर्ष चयन प्रक्रिया उम्मीदवारों का चयन इंटर्मीडियेट में प्राप्तंकों के आधार पर मेरिट के आधार पर किया जाएगा. इन पदूल पर आवेदन करने के लिए सामान्य वर्ष के उम्मीदवारों को 200 रुपे आवेदन शुर्थ देना होगा. शैक्षनिक योग्यता UPSRTC में कंड़क्टर के पदूल पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों को किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड या संस्थान से बारह मीं पास होना आवश्यक है. बेतन्प कंड़क्टर के पदूल पर चयनिता वेदकों को किलो मीटर के आधार पर भुत्तान किये जाने का प्रावधान है. पद का नाम समगिदा कंड़क्टर